आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। ये हमारा सेकंड वीडियो होने जा रहा है life process in living organism part two, जो हमने स्टार्ट किया है SSC class 10 का। एंड इसके प्रीवियस वीडियो में हमने बहुत सारी बेसिक चीज़ें जो हैं वो समझ लिया है हमने। एंड अब हम आ चुके हैं अपने सेकंड लेक्चर में। तो आज हम अपने इस लेक्चर में ये समझने वाले हैं कि हमारा जो सेल होता है, हमारा जो बॉडी का सेल होता है, वो कैसे एनर्जी को प्रोड्यूस करता है, यानी कि वो एनर्जी को जनरेट कैसे करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ पुरानी बातें हैं जिनको हम यहाँ पे रिकॉल करेंगे और फिर उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो प्रीवियस वीडियो में हमने ये देख लिया था कि जो हमारा Carbohydrate होता है उससे हमको glucose मिलता है, एंड जो Protein होता है वो हमको देता है amino acid, and at the end जो हमारे Fats होते हैं उनसे हमको मिलता है फैटी एसिड एंड अल्कोहल। तो ये सारी चीज़ें हमने पहले ही देख लिया है कि Carbohydrate जो होता है वो हमको कहाँ से मिलेगा, एंड Carbohydrate खाने के बाद उसका ब्रेकडाउन होगा मल्टीपल स्मॉल स्मॉल पीसेस में, तो वो पीसेस किस के हैं, वो पीसेस किस चीज़ के बने हुए हैं। और अगर जो Carbohydrate जो मेन प्रोडक्ट है, अगर उसका डिकम्पोजिशन होगा, उसका ऑक्सीडेशन होगा, वो हमारे बॉडी के अंदर जाके अगर पचेगा, डाइजेस्ट होगा, तो वो डिकम्पोज होगा in the form of glucose, and protein decompose होगा in the form of amino acid, and fat decompose होगा in the form of fatty acid and alcohol, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल आता है कि क्या हमने जो खाना खा लिया उससे क्या हमको एनर्जी मिल जाएगी? तो क्या एनर्जी के लिए जो खाना हम लोग खाते हैं, जो न्यूट्रिएंट हम लोग लेते हैं, क्या वो इनसफि-, क्या वो सफिशियंट है? तो ऐसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। अगर आपको एनर्जी चाहिए तो यहाँ पे न्यूट्रिएंट सफिशियंट नहीं है। यहाँ पे न्यूट्रिएंट के साथ साथ आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी, बिकॉज ऑक्सीजन आपको हेल्प करेगा, बिकॉज ऑक्सीजन आपको हेल्प करेगा आपके खाने को डिकम्पोज होने में, आपके खाने को तोड़ने में। तो आपके, आप जो भी खाना खाएंगे उसको ब्रेक डाउन होने में, स्मॉल स्मॉल पीसेस में तोड़ने में जो हेल्प करेगा वो है हमारा ऑक्सीजन। तो आप चाहे कितना भी खाना खा लो, कितना भी खाना खा लो, लेकिन अगर आप ऑक्सीजन नहीं ले रहे हो अंदर तो आपके खाने की कोई वैल्यू नहीं है, बिकॉज वो खाना जाके वैसे ही जमा रहेगा, स्टोर रहेगा आपके बॉडी के अंदर, उसका कोई फर्दर यूज़ नहीं होगा, उसका ब्रेकडाउन तक नहीं होगा। तो अगर आपके उस खाने का आपको चाहिए कि वो स्मॉल स्मॉल पीसेस में टूटे, उसका ब्रेकडाउन हो, उसका डाइजेशन हो, तो उसके लिए आपको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, तो आपको ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। एंड अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि भाई ये जो ऑक्सीजन है वो हमको मिलेगा कहाँ से? तो यहाँ पे जो ऑक्सीजन है वो आपको एक ब्रीदिंग प्रोसेस से मिलेगा। ब्रीदिंग प्रोसेस क्या है? ब्रीदिंग प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। यार सब बेसिक चीज़ें तुमको पता ही होगी, है ना। तो ये ब्रीदिंग प्रोसेस होता है। तो ये ब्रीदिंग प्रोसेस जो होता है ये रेस्पिरेशन के थ्रू होता है, यानी कि रेस्पिरेशन, जब हमने पढ़ा था कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म खुश खुशहाल रहता है तो उसको खुश खुशहाल रहने में एक ये भी प्रोसेस था रेस्पिरेशन वाला, इसका भी होना बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर रेस्पिरेशन प्रोसेस बराबर से हो रहा है तो यानी कि बोल सकते हैं कि उसके बॉडी के अंदर बराबर से ब्रीदिंग प्रोसेस हो रहा है। तो अगर उस ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर बराबर से ब्रीदिंग प्रोसेस होगा तो वो जो एनर्जी का प्रोडक्शन होगा वो बहुत ही आराम से बना लेगा, ठीक है। तो तो अब एक बार देखते हैं यहाँ पे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो कैसे काम करता है इंसानों के अंदर, क्योंकि अभी हम लोग फिलहाल यहाँ पे इंसानों की बात कर रहे हैं। तो इंसानों के अंदर हम लोग देख लेते हैं कि ये जो ब्रीदिंग प्रोसेस होता है ये कैसे काम करने वाला है, ठीक है। तो let's look on breathing process. तो देखिए यहाँ पे कुछ रेस्पिरेटरी सिस्टम के कुछ बेसिक्स पार्ट्स हैं जिनके ऊपर हमने यहाँ पे बात करना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कैविटी होती है जिसको हम लोग नेजल कैविटी बोलते हैं, यानी कि जो आपका नाक वाली कैविटी होती है जहाँ से आप ऑक्सीजन को इनहेल करते हो और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हो, वो जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं नेजल कैविटी। एंड उसके बाद आप जिस पार्ट से, आप जिस कैविटी से, आप जिस होल से खाने को अंदर ठूसते हैं उसको अपन बोलते हैं ओरल कैविटी, ठीक है। ओरल कैविटी के बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं ये, उसके बाद लैरिंग्स। ये जो कड़क कड़क पार्ट होता है ना हमारे बॉडी के, हमारे गले के अंदर यहाँ पे जो कड़क कड़क पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं लैरिंग्स। लैरिंग्स के बाद यहाँ बात करते हैं ये जो विंड पाइप होता है जिसके थ्रू हमारा ऑक्सीजन अंदर जाता है बॉडी के, उसको बोलते हैं ट्रैकिया। अब कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि सर ये ट्रैकिया को याद कैसे रखें, ये नाम प्रॉपर तरीके से याद नहीं होता। तो इतना याद रखो यार, ये ट्रैकिया उस जगह पे लाइज करता है जहाँ पे आप लगा के तकिया लगा के सोते हैं। तो तकिया से याद रखिए ट्रैकिया, जहाँ पे आप तकिया लगा के सोते हैं सर के नीचे, गर्दन के नीचे, उसी पोजिशन में ये ट्रैकिया होता है। तो इतना याद रखिए कि ट्रैकिया तकिया वाले पोर्शन के आगे है, बस इतना याद रखिए। ट्रैकिया के बाद यहाँ पे हमारे पास आता है हम्म, आ, कौन है ये, ब्रोंकाई। हाँ आ, तो ये जो, हाँ, तो अब ये जो ट्रैकिया वाला पोर्शन है, अब ये जो ट्रैकिया वाला पोर्शन है ये फर्दर ब्रेक डाउन होता है दो अलग अलग पीसेस में। एक आता है राइट लंग में, एक आता है लेफ्ट लंग में। तो ये जो पार्ट है जो ऑक्सीजन को राइट लंग में लेके आता है और ये जो पार्ट है जो ऑक्सीजन को लेफ्ट लंग में ले जाता है, तो इसको बोलते हैं ब्रोंकाई, ठीक है। एंड ब्रोंकाई से ऑब्वियसली एक जाएगा राइट लंग में, एक जाएगा लेफ्ट लंग में। और ये जो लंग्स है ना, जो फेफड़े हैं, जो फेफड़े आपके हैं, ये जो लंग्स है ना, जो फेफड़े आपके हैं, ये फेफड़े एक पर्टिकुलर पोजीशन पे, एक पर्टिकुलर पोर्शन के ऊपर टिके हुए हैं। तो उस पोर्शन को हम लोग बोलते हैं, हम्म, आ, तो अब हाँ, एंड ये जो लंग्स हैं, हाँ, एंड एंड ये जो लंग्स हैं, एंड ये जो लंग्स है, लंग्स के अंदर ऐसे बहुत से बलून, जैसे आपने, हाँ, लंग्स के अंदर बहुत से ग्रेप शेप के स्ट्रक्चर हैं। ग्रेप्स का गुच्छा देखा आप लोगों ने, वहाँ अंगूर का गुच्छा कैसे होता है, तो अंगूर के गुच्छे ऐसा ग्रेप्स ऑफ बना, हाँ, bunch of banana, bunch of banana जैसा स्ट्रक्चर होता है हमारे लंग्स के अंदर, तो उसको हम लोग अल्वियोलाई बोलते हैं। अच्छा, ये अल्वियोलाई का काम क्या होता है? अल्वियोलाई का काम ये होता है कि यही वो जगह है जहाँ से हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। यानी कि अल्वियोलाई के अंदर हमारा ब्लड आता है और ये अल्वियोलाई के अंदर जब हमारा ब्लड आता है तो यहाँ पे अल्वियोलाई क्या काम करता है, अल्वियोलाई हमारे ब्लड में से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बाहर निकाल देता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे ब्लड के अंदर ठूस देता है। एंड अब जो अब ये जो दोनों लंग्स हैं, राइट लंग और लेफ्ट लंग, ये दोनों लंग एक एक पोर्शन पे टिके हुए हैं, आ, उसको बोलते हैं डायफ्राम। तो डायफ्राम के ऊपर ये जो लंग्स हैं ये टिके हुए हैं। डायफ्राम एक सरफेस है, एक पोर्शन है, एक रीजन है जो सपोर्ट करता है लंग्स को वहाँ पे टिके रहने के लिए।
तो ये कुछ बेसिक पार्ट है रेस्पिरेशन के। तुम्हारे एग्जाम में कुछ लेबलिंग करने के लिए आ सकता है, कोई ना कोई चीज़ छोड़ देंगे वो लोग लेबलिंग करने के लिए, एंड तुमको बस लेबल करना है और मार्क्स कमा लेना है। तो ये इतना आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई तोप चीज़ नहीं है। एक दो चीज़ मिसिंग कर देंगे एंड तुमको वो चीज़ें वहाँ पे पेमेंट, हाँ, एंड है, एंड तुमको वो चीज़ें वहाँ पे लिखनी पड़ेंगी और बस लिखने से तुमको मार्क्स मिल जाएगा। तो बस इतना याद रखो, नेजल कैविटी है, ओरल कैविटी है, लैरिंग्स है, ट्रैकिया है, उसके बाद राइट लंग है, लेफ्ट लंग है, अल्वियोलाई है और डायफ्राम है, खत्म। एंड अब यहाँ पे जो रेस्पिरेशन हमारे बॉडी के अंदर होता है ये मेनली दो टाइप के होते हैं। अब सवाल आता है कि यार रेस्पिरेशन तो रेस्पिरेशन होता है, अब ये इसके, इसके टाइप कैसे आ गए? रेस्पिरेशन सांस लेना सांस छोड़ना, बस यही तो रेस्पिरेशन। नहीं, ऐसा नहीं है। खाली सांस लेना सांस छोड़ना ये इतना ही रेस्पिरेशन नहीं है। इतना रेस्पिरेशन उन बच्चों के लिए है जो क्लास पाँचवीं और चौथी में है, but you guys are in higher standard, so आपके लिए इतना ही नहीं है रेस्पिरेशन। आपके लिए रेस्पिरेशन दो प्रकार की हैं। आ, पहला रेस्पिरेशन है बॉडी लेवल रेस्पिरेशन एंड दूसरा रेस्पिरेशन है सेलुलर रेस्पिरेशन। तो यहाँ पे बात करते हैं बॉडी लेवल रेस्पिरेशन क्या होता है। बॉडी लेवल रेस्पिरेशन एक ऐसा रेस्पिरेशन है जिसमें गैसेस का एक्सचेंज होता है लंग्स और एक्सटर्नल इन्वायरमेंट। मतलब हम जहाँ पे घूमते फिरते हैं, हम जहाँ पे रहते हैं, यहाँ पे हम ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। हाँ, तो यहाँ पे काम कौन कर रहा है? यहाँ पे हमारा लंग्स और एक्सटर्नल इन्वायरमेंट ये दोनों आपस में मिल बांट के काम कर रहे हैं और यहाँ पे गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है, तो इसको बोलते हैं बॉडी लेवल रेस्पिरेशन। ठीक है, अब दूसरा कौन सा है? दूसरा है यहाँ पे सेलुलर रेस्पिरेशन। तो सेलुलर नाम से समझ आता है कि सेलुलर सेल, सेल कहाँ होता है? सेल हमारी बॉडी के अंदर है। जैसे मान लो मेरा जो स्किन है, अभी ये स्किन किससे बना हुआ है? ये स्किन बना हुआ है बहुत सारे टिश्यूज से। और ये बहुत सारे टिश्यूज किससे बने हुए हैं? ये बहुत सारे टिश्यूज बने हुए हैं बहुत सारे स्मॉल स्मॉल सेल से। तो अब ये जो सेल होता है, इस सेल के अंदर, इस सेल के अंदर जो रेस्पिरेशन होता है, जो गैसेस का एक्सचेंज होता है, उसे हम कहते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन। यानी कि सेल के अंदर जो भी हमारा फूड मटेरियल है वो डिकम्पोज होता है, यानी कि वो ब्रेकडाउन होता है ऑक्सीजन की वजह से, इसीलिए हम लोग उसे कहते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन। यहाँ पे कुछ लोगों को तकलीफ आती है कि सर ये ऑक्सीडेशन प्रोसेस क्या होता है, ये ऑक्सीजन आज तक कभी सुना नहीं है। तो यहीं पे समझ लो ऑक्सीडेशन क्या होता है। ऑक्सीडेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ऑक्सीजन की मदद से हमारा जो फूड मटेरियल होता है, फूड स्टफ होता है, जो खाना होता है, वो अलग अलग पीसेस में, अलग अलग स्मॉल स्मॉल टुकड़ों में बंट जाता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर तुम्हारे पास रोटी है तो रोटी को अगर तुमने रख दिया, एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, तीन दिन हो गया, अगर तुम नहीं खा रहे हो तो वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वो क्या हो जाएगा, डिकम्पोज होना स्टार्ट हो जाएगा, धीरे धीरे वो खराब होना स्टार्ट होगा, बासी होगा, फिर उसके अंदर वाइट वाइट फफूंदे लग जाएंगे और फिर एक टाइम पे वो खराब हो जाएगा। तो यही होता है ऑक्सीडेशन प्रोसेस, यानी कि वो ब्रेक डाउन करता है खाने को स्मॉल स्मॉल पीसेस में। ठीक है, break down of your pieces, okay. तो अब हम लोग यहाँ पे रेस्पिरेशन करा लिया है और रेस्पिरेशन कराने के बाद हमारा जो glucose molecule है उससे अब हमको यहाँ पे एनर्जी मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए जो रेड बुल वाला सांड है वो यहाँ पे कूद रहा है, बहुत सी एनर्जी आ गई इसके अंदर। तो रेस्पिरेशन के बाद हमको यहाँ पे एनर्जी ग्लूकोज से मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि ग्लूकोज का डिकम्पोजिशन हो गया।
लेकिन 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 ये इतना आसान नहीं है जितना मैंने बोल दिया। ग्लूकोज से एनर्जी लेना, ग्लूकोज से एनर्जी लेना इतना आसान नहीं है जितना मैंने बोल दिया। ग्लूकोज से एनर्जी लेने के लिए यहाँ पे टोटल थ्री स्टेप हैं। टोटल यहाँ पे थ्री स्टेप हैं जिसका जरूरत होता है जब हम लोग ग्लूकोज से एनर्जी को खींच रहे होते हैं। तो वो स्टेप कौन से हैं? उसमें पहला स्टेप होता है glycolysis प्रोसेस। तो पहला स्टेप होता है glycolysis प्रोसेस जिसका जो हमें हेल्प करता है ग्लूकोज से एनर्जी लेने में। दूसरा स्टेप होता है Krebs cycle and at the last step होता है ETC reaction, electron transfer chain. ठीक है, तो यहाँ पे तीन स्टेप होते हैं जिसकी वजह से जो हमें हेल्प करते हैं एनर्जी को ग्लूकोज से लेने में। ठीक है, तो पहला पहला स्टेप कौन है? पहला स्टेप है glycolysis प्रोसेस, दूसरा है Kreb's Cycle एंड थर्ड है ETC reaction. क्योंकि ग्लूकोज से एनर्जी लेने का जो प्रोसेस है ये बहुत से अलग अलग स्टेप्स में इन्वॉल्व है, इसीलिए ऐसे को ऐसे हाँ इसीलिए ऐसे प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मल्टी स्टेप प्रोसेस। लेकिन एक मिनट यहाँ पे रुको, यहाँ पे अभी हम लोग थोड़ा हाँ अभी यहाँ पे हम लोग थोड़ा बातचीत करेंगे। तुमने देखा है हमारे इंडियन हाँ तुमने देखा होगा कि हमारे इंडिया में पैसेंजर दो टाइप की ट्रेनें चलती हैं। आ, एक होती है मेल ट्रेन जो चलती है लॉन्ग रूट के लिए, जैसे आपको एक एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रेवल करना होता है, जैसे आपको मुंबई से गोवा या मुंबई से आपको मान लो सूरत जाना है, अहमदाबाद जाना है, मुंबई से दिल्ली, मुंबई से यूपी जाना है, तो इन सभी स्टेट्स के लिए क्या ये अलग अलग स्टेट्स हैं, तो अलग अलग स्टेट्स के लिए जो ट्रेनें चलती हैं हम लोग उनको बोलते हैं मेल ट्रेनें या एक्सप्रेस ट्रेन बोलते हैं। ठीक है, लेकिन जो लिमिटेड स्टॉप के लिए चलती हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं मुंबई लोकल की बात करूं या अगर मैं दिल्ली लोकल की बात करूं या मेट्रो की बात करूं, तो ये सब क्या है, ये सब ये सब लिमिटेड एरिया के लिए चलती हैं, है ना, ये सब लिमिटेड एरिया चलती है, इसलिए हम लोग उसको बोलते हैं लोकल ट्रेन। तो जैसे लोकल ट्रेन और मेल ट्रेन दो अलग अलग टाइप की ट्रेनें होती हैं और ये सभी ट्रेनें आपको एक ही प्लेटफॉर्म से नहीं मिल जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी छोटे से स्टेशन चले गए, बांद्रा चले गए, अभी आप बांद्रा पहुंच गए, वहाँ पे आप, आप हाँ आप बांद्रा पहुंच गए, अब वहाँ पे आपके पास फैसिलिटी है कि आप बांद्रा से एक्सप्रेस ट्रेन को पकड़ सकते हैं और लोकल ट्रेन को भी पकड़ सकते हैं। बट मान लो अगर आप यहाँ पे कहीं नाला सोपारा पहुँच गए, अभी नाला सोपारा में आप लोगों को एक्सप्रेस ट्रेन थोड़ी मिलने वाली है, वहाँ पे सिर्फ आपको लोकल ट्रेन मिलेगी। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि जिस तरीके से ट्रेनों के दो प्रकार होते हैं और वो पर्टिकुलर स्टेशन से ही मिलती हैं, उसी तरह से जो एनर्जी होती है, एनर्जी के भी दो प्रकार होते हैं एंड वो जो दोनों प्रकार की एनर्जी होती है वो हर स्टेशन पे नहीं मिलती है। अब स्टेशन से मेरा मतलब है ये glycolysis, Kreb's Cycle और ईटीसी, ये क्या है, ये सभी स्टेशंस हैं। Glycolysis, Kreb's Cycle, ईटीसी ये तीनों स्टेशन के रूप में काम करेंगी। यानी कि glycolysis में मुझे कुछ हाँ यानी कि glycolysis में मुझे एक प्रकार की एनर्जी मिलेगी, Kreb's Cycle में हो सकता है मुझे किसी और प्रकार की एनर्जी मिले, ईटीसी में मुझे और किसी प्रकार की एनर्जी मिले। तो ये क्या है, ये तीनों एक स्टेशंस हैं जो हमको एनर्जी के अलग अलग प्रकार को प्रोवाइड करने में मदद करने वाले हैं, जैसे ट्रेन में। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखते हैं, हाँ तो अब यहाँ पे देखते हैं कि यार एनर्जी के प्रकार कितने होते हैं। तो यहाँ पे देखिए एनर्जी के दो प्रकार होते हैं, एक होता है डायरेक्ट एनर्जी और एक होता है इनडायरेक्ट एनर्जी। ठीक है, डायरेक्ट एनर्जी जो होता है उसको हम लोग, हाँ डायरेक्ट एनर्जी के अंदर जो इन्वॉल्व होता है वो होता है ATP. ATP stand for adenosine triphosphate. ठीक है, एंड ये जो इनडायरेक्ट एनर्जी होती है इसके अंदर दो एंजाइम होते हैं, दो कोएंजाइम होते हैं जिनका नाम है एन ए डी एस टू और एफ ए डी एस टू।
एंड अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो NADH2 है एंड ये जो FADH2 है, इन लोगों का फुल फॉर्म क्या है। FADH2 जो है वो स्टैंड करता है फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड एंड ये जो NADH2 है वो स्टैंड करता है निकोटिनामाइड एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड। तो ठीक है, यहाँ तक हमने देख लिया एनर्जी के दो प्रकार तो हो गए, एक डायरेक्ट एनर्जी हो गई और एक इनडायरेक्ट एनर्जी हो गई। लेकिन ये जो डायरेक्ट एनर्जी है और ये जो इनडायरेक्ट एनर्जी है उसको याद कैसे रखें, उसको हमारे भेजे में याद रखना जरूरी है ना, क्योंकि हमको पढ़ना है, हम पढ़ क्यों रहे हैं, हमको एग्जाम में लिखना तो है उसको, तो याद कैसे रखें उसको। तो इतना याद रखो कि जो डायरेक्ट एनर्जी होता है वो कैश की तरह काम करता है, रोकड़े की तरह काम करता है, और ये जो इनडायरेक्ट एनर्जी होती है वो चेक की तरह काम करती है। अब यहाँ पे एक मिनट के लिए रुको और सोचो, मान लो आपके, हाँ, मान लो आपको, मान लो आपको चॉकलेट खाने का मन किया पाँच रुपए का, मान लो आपको दस वाली कैडबरी डेयरी मिल्क खाने का मन किया, और अभी आपने अपनी मम्मी के पास गए और मम्मी के पास जाने के बाद आपने दस रुपये का डिमांड किया, उन्होंने आपको दस रुपये का नोट दिया और आप दुकान पे गए, फटाफट से आप कैडबरी लेके आ गए और आपने खा लिया। उसी जगह पे सोचो, हाँ, उसी जगह पे अगर सोचो आपने मम्मी के बदले पापा से पैसा मांगा दस रुपये कैडबरी चॉकलेट खाने के लिए, हाँ, आप गए पापा के पास और बोले पापा पापा मुझे चॉकलेट खाना है, दस वाली डेयरी मिल्क खानी है, तो आप मुझे दस रुपये दे दो। तो पापा भी चालाक है ना, वो भी होशियार है, उन्होंने भी सोचा कि यार ये पढ़ता वढ़ता तो है नहीं, हमेशा डांट सुनवाता है ओपन हाउस में, तो चलो आज इसकी लेते हैं। तो पापा ने बोला बेटा चेक लेके आओ, और पापा ने वहाँ पे दस रुपये का चेक बना दिया, टेन रुपीज़ ओनली करके चेक लिख दिया, और आप अभी लेके गए हो दुकान पे। एंड अभी आप दस रुपये का चेक लेके दुकान पे गए और दुकान वाले को आपने दिया कि ये लो अंकल दस का चेक है और अभी आप मुझे दस का डेयरी मिल्क दे दो। अभी अंकल का सिचुएशन सोचो कि अंकल जो दुकान खोल के बैठे हैं उनसे बैंक का डिस्टेंस पचास रुपये रिक्शे के भाड़े इतना दूर है और तुम दस रुपये का चेक ले जा रहे हो। अगर अंकल को वो दस रुपये का चेक का कैश में चाहिए उनको, तो पहले उनको पचास रुपये का लगा के भाड़ा बैंक में जाना पड़ेगा, उसको जमा करना पड़ेगा, देन वो पचास रुपये खर्चा करेंगे तब वो दस रुपये ले पाएंगे। तो अंकल ने सोचा इसके ऊपर और उन्होंने क्या बोला उसको, बेटा तू पहली फुर्सत में यहाँ से निकल, तो यहाँ से कट ले, आ, क्योंकि यार यहाँ पे अंकल का लॉस है। तो सिमिलरली यहाँ पे जो NADH2 है और FADH2 है, ये दोनों में एनर्जी तो है, लेकिन इन दोनों में एनर्जी इनडायरेक्ट फॉर्म में है। मतलब अगर तुम इसको खोलोगे, इसको निकोलोगे, इसको फाड़ोगे, तब जाके कहीं तुमको इनके अंदर एनर्जी मिलेगी, बट नॉर्मली ऐसे एनर्जी तुमको नहीं मिल जाएगी, ठीक है। तो बस इतना याद रखो, और इसको याद करना बहुत सिंपल तरीका है। एक याद कर लो NADH2 को नाड़ू और इसको याद कर लो फाड़ू, तो नाड़ू और फाड़ू ये दो ऐसे नाम से याद कर लो, ठीक है। तो डायरेक्ट एनर्जी के अंदर हम तो बस इतना याद रखो, डायरेक्ट एनर्जी के अंदर आपको atp मिल जाएगा, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, और इनडायरेक्ट एनर्जी के अंदर आपको नाड़ू मिल जाएगा और फाड़ू मिल जाएगा। नाड़ू और फाड़ू से भी आपको, नाड़ू और फाड़ू जो है उससे भी आपको जब आप उस चेक को बैंक में भजाओगे तो उससे भी आपको atp मिलने वाला है, ठीक है। जोक्स अपार्ट, यहाँ पे आपको एक चीज़ जो है वो याद रखनी है, पॉइंट है जो आपको हमेशा याद रखने का है। पॉइंट ये है कि जो आपका NADH टू होता है उससे आपको जब भी वो N A D S two वाला जो चेक है अगर आप उसको बैंक में जमा करोगे तो उससे आपको टोटल थ्री ATP मिलने वाले हैं। एंड जो F A D S two वाला चेक है अगर आप उसको बैंक में जमा करोगे तो उससे आपको टोटल टू ATP मिलने वाले हैं, ठीक है। अब सारी बेसिक चीज़ें समझ लेने के बाद अब हम लोग आते हैं अपने glycolysis प्रोसेस के अंदर। अब हम लोग यहाँ पे अपने ग्लूकोज से एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करना, एनर्जी को खींचना, एनर्जी को बनाना शुरुआत करते हैं। तो glycolysis प्रोसेस जो है, glycolysis प्रोसेस ये पहला प्रोसेस है जिसका यूज करके हम लोग एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। ये जो glycolysis प्रोसेस है इसको खोजा है तीन साइंटिस्ट लोगों ने। इनका नाम बहुत विचित्र विचित्र है, तो आप लोग इसको पढ़ सकते हो, आपके स्क्रीन पे है, गोस्तो, इम्बंडन, कोटो, टो और ये जोकॉप को, ठीक है। तो ये तीन नाम हैं, उसको आप पढ़ लो। वैसे भी ये तीन नाम जरूरी है नहीं, इन तीनों नामों में जो इनका सरनेम है अपने को उससे मतलब है। फॉर एग्जाम्पल पहले वाले का सरनेम का स्टार्टिंग वर्ड ई से है, दूसरे वाले के सरनेम का स्टार्टिंग वर्ड एम से है और आखिरी वाले के सरनेम का स्टार्टिंग वर्ड पी से है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं ई एम पी पाथ, ठीक है। glycolysis प्रोसेस को ई एम पी पाथ के नाम से भी जाना जाता है। अब ये जो glycolysis प्रोसेस होता है ये कहाँ पे होता है? हमारी बॉडी के अंदर। अब ये सेल के अंदर होता है, लेकिन ये सेल के अंदर कहाँ पे होता है? तो तुम लोगों ने देखा होगा जो सेल होता है, सेल जो भी तुमने सेल देखा है, सेल जो भी सेल देखा है, तो ये जो सेल होता है सेल के पास अपने बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, लाइक लाइसोसोम है, mitochondria, Golgi body, nucleus, nucleolus. तो ये सब बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो सेल के अंदर होती हैं। तो सेल के अंदर ये सारी चीज़ें तैर रही होती हैं। ये सारी चीज़ जिस तालाब में तैर रही होती हैं वो तालाब एक लिक्विड से भरा होता है। वो लिक्विड कौन होता है? वो पानी, पेट्रोल, डीजल, ये सब नहीं होता है। वो जो लिक्विड होता है जिसके अंदर ये सारे सेल ऑर्गेनल्स तैर रहे होते हैं, उस लिक्विड को हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। तो glycolysis कहाँ होता है? glycolysis होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। क्योंकि यहाँ पे हमको glycolysis बहुत अच्छे से समझना है तो हम लोग अब यहाँ पे साइटोप्लाज्म के अंदर घुसेंगे। यहाँ पे देखिए जो हमने खाना खाया है, जो हमने जो भी चीज़ें हमने खाई है उससे हमको मिला है ग्लूकोज। ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है? ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, यानी कि यहाँ पे छः कार्बन है और छः पानी है। पानी का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ। तो एच टू ओ को अगर तुम छः से मल्टीप्लाई करोगे, तो एच टू ओ को अगर तुम छः से मल्टीप्लाई करोगे तुमको मिलेगा एच ट्वेल्व ओ सिक्स। तो कहने का मतलब ये है कि जो ग्लूकोज है उसके अंदर छः कार्बन है और छः पानी है। तो हम लोग फिलहाल पानी को अलग करेंगे और कार्बन छः कार्बन को यहाँ पे लेके आएंगे। तो छः कार्बन हमारे साइटोप्लाज्म के अंदर आ चुके हैं। एंड अब इन छः कार्बन को हम लोग बीच से काट देंगे, आधा आधा बीच से काट देंगे, बीचों बीच फाड़ देंगे, तीन को अलग कर देंगे, तीन को अलग कर देंगे, तीन तीन की जोड़ी बनाएंगे। तो अब जो यहाँ पे पहला तीन है और जो दूसरा तीन है, जैसा पहला तीन करेगा वैसा ही सेम काम दूसरा तीन भी करने वाला है, इतना याद रखो यहाँ पे। तो अब पहला तीन क्या काम करने वाला है? पहला तीन जो है वो glycolysis प्रोसेस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा पायरुविक एसिड में। तो जैसा कि मैंने बताया, ज-, अगर पहला वाला पायरुविक में कन्वर्ट होगा, दूसरा वाला भी पायरुविक में कन्वर्ट हो जाएगा, उसको भी कोई दिक्कत नहीं है, वो भी कन्वर्ट हो गया पायरुविक में, ठीक है। लेकिन सवाल आता है कि ये पायरुविक में कन्वर्ट हो या किसी में भी कन्वर्ट हो, उससे हमको क्या, हमको तो एनर्जी चाहिए थी, यहाँ पे तो उसे कुछ मिला नहीं हमको। रुको रुको रुको, यहाँ पे हमको मिला है एनर्जी। अब सुनो, यहाँ पे ये जो ग्लू हाँ ये जो कार्बन पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हुआ, इसने हमको डायरेक्ट एनर्जी दिया है, इनडायरेक्ट एनर्जी दिया है, साथ ही साथ में बाय प्रोडक्ट दिया है। अब यहाँ पे देखिए डायरेक्ट एनर्जी में, हाँ डायरेक्ट एनर्जी यानी कि ATPs और इनडायरेक्ट एनर्जी यानी कि N A D H two, F A D H two, by product यानी कि पानी और कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे देखते हैं glycolysis के अंदर हमको क्या-क्या मिलने वाला है, यानी कि ये जो glycolysis नाम का स्टेशन है, इस स्टेशन के अंदर हमको कौन सी कौन कौन सी ट्रेन जो है हम यहाँ से पकड़ सकते हैं। तो यहाँ देखिए glycolysis के अंदर आपको डायरेक्ट एनर्जी के नाम पे atp मिलेगा और इनडायरेक्ट एनर्जी के नाम पे N A D H two मिलेगा और बाय प्रोडक्ट के नाम पे पानी मिलने वाला है। तो जैसा एक हाफ में होगा सेम टू सेम चीज हमको दूसरे हाफ में भी मिलेगा। तो यहाँ पे glycolysis के अंदर डायरेक्ट एनर्जी में टोटल दो atp मिल जाएंगे, इनडायरेक्ट में दो N A D H two मिल जाएंगे और दो पानी मिल जाएंगे, ठीक है। अब हमको पता है कि यहाँ पे जो N A D H two होता है, जैसा हमने पढ़ा था इंपॉर्टेंट नोट में, पॉइंट टू बी रिमेंबर में, कि जो N A D H two होता है, एक N A D H two से हमको तीन atp मिलता है, लेकिन यहाँ पे कितने N A D H two हैं, यहाँ पे टोटल दो N A D H two हैं। तो दो N A D H two से कितना मिलेगा, दो N A D H two से हमको मिलेगा सिक्स atp, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल ATPs कितना हो जाएगा, हमको रिक्वायर एनर्जी से, हमको रिक्वायर एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट से मतलब है, हमको और किसी से मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, यहाँ पे डायरेक्ट को जोड़ देंगे तो दो atp मिल जाएगी, एक इस वाले की, एक इस वाले की, और इनडायरेक्ट की बात करें तो इनडायरेक्ट में टोटल छः मिल जाएगा, तीन यहाँ से मिल जाएगा इस हाफ से, तीन इस हाफ से मिल जाएगा, एंड छः और ऊपर का दो, तो छः और दो को ऐड कर देंगे तो टोटल यहाँ पे आठ atp जो है वो यहाँ पे हमको मिल जाने वाला है। तो टोटल एनर्जी, हाँ तो टोटल एनर्जी glycolysis प्रोसेस के अंदर जो हमको मिलने वाली है वो है आठ atp, ठीक है। अब glycolysis से आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं इंटरमीडिएट स्टेप की। अब इंटरमीडिएट स्टेप नाम से समझ आता है कि यार ये कुछ बीच का बंदर है, ये बीच वाला है, ना तो ये मेल है ना तो ये फीमेल है, ये बीच वाला है, है ना, ये बीच वाला है, कुछ तो है। जब हम लोग glycolysis से अगले स्टेप में मूव कर रहे होंगे तो बीच का जो प्रोसेस होता है उसे ही हम कहते हैं इंटरमीडिएट स्टेप। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर जब तुम लोग कभी आठवीं क्लास में थे तो अभी तुम्हारा मन किया कि हम भाई अपने इस स्कूल में बहुत बोर हो गए हैं, अब हम लोग किसी एक नए स्कूल में एडमिशन कराते हैं या नए दोस्त बनाते हैं, वहाँ पढ़ेंगे। तो जैसे ही तुम किसी नए स्कूल में जाते हो तो वहाँ पे एक तुमसे एक एंट्रेंस टेस्ट लिया जाता है, तुमको डायरेक्टली एडमिशन नहीं देते वो लोग, तुमसे वहाँ पे एक एंट्रेंस टेस्ट लेते हैं। अगर तुम उस एंट्रेंस टेस्ट को क्लियर करने में सफल हो जाते हो तब जाके तुम्हारा एडमिशन होता है। यानी कि तुम्हारा आठवीं और नौवीं कक्षा के बीच में एक टेस्ट हुआ, एंट्रेंस टेस्ट, उसे कहते हैं इंटरमीडिएट टेस्ट, ठीक है। सब जगह अलग अलग नाम होता है, depend on the situation, depend on the place आप कहाँ पे हैं, ठीक है। तो सेम उसी तरीके से यहाँ पे जो glycolysis है और Kreb's Cycle, इन दोनों के बीच में एक जो प्रोसेस आता है, एक भाग आता है, एक स्टेप आता है, उसे कहते हैं इंटरमीडिएट स्टेप। तो अब देखते हैं इंटरमीडिएट स्टेप में कितनी एनर्जी बनती है, क्या-क्या बनता है। ये जो इंटरमीडिएट स्टेप है, इस इंटरमीडिएट स्टेप के अंदर जो हमारा पायरुविक एसिड है वो कन्वर्ट हो जाता है acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A में, ठीक है। तो इससे हमको क्या, ठीक है, कन्वर्ट हो जाए एसिटाइल कोएंजाइम ए में हो, बी में हो, सी में हो, उससे हमको क्या, हमको क्या फर्क पड़ता है, उससे फर्क पड़ता है हमको यहाँ से मिलने वाली है एनर्जी।
यहाँ से हमको मिलेगी इनडायरेक्ट एनर्जी NADH2 और बाई प्रोडक्ट मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, यहाँ पे देखिए अच्छे से, हम्म, आ, यहाँ पे देखिए फिर से, हम्म, यहाँ पे देखिए जो पहला स्टेप था वहाँ पे कन्वर्ट हुआ था हमारा तीन कार्बन पायरुविक एसिड में, और अब इंटरमीडिएट में पायरुविक एसिड जो है वो कन्वर्ट हो गया है एसिटाइल कोएंजाइम में। एक हाफ में जैसा यहाँ जैसा पहले हाफ में होगा वैसा ही सेम टू सेम दूसरे हाफ में भी हो रहा है। देखिए ये भी पायरुविक एसिड कन्वर्ट हो गया एसिटाइल कोएंजाइम ए में, ये पायरुविक एसिड भी कन्वर्ट हो गया एसिटाइल कोएंजाइम ए में। यहाँ पे हमको मिलेगी इनडायरेक्ट एनर्जी NADH2 और CO2, same उसी तरीके से यहाँ भी हमको मिलने वाला है NADH2 और CO2। ठीक है, अब यहाँ पे हमको एक चीज़ तो याद है कि NADH2 से हमको मिलता है तीन atp, और यहाँ पे टोटल जो NADH2 का अमाउंट है वो है एक इस हाफ में और एक इस हाफ में, तो यहाँ से तीन और यहाँ से तीन, तो टोटल इंटरमीडिएट स्टेप के अंदर टोटल जो एनर्जी मिलती है वो मिलती है छः atp। Glycolysis के अंदर मिलती है आठ atp और इंटरमीडिएट स्टेप के अंदर मिलती है हमको टोटल छः atp। अगर आप लोग को समझने में को, हाँ, ठीक है, टोटल छः atp। होप समझ में आ रहा है तुम लोग को कुछ। हाँ हाँ, आशा करता हूँ कि तुम लोग को, हाँ, मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि तुम लोग को कुछ, हाँ, मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि तुम लोग को चीज़ें समझ में आ रही हैं। अगर तुम लोग को कोई भी डाउट हो रहा है यहाँ पे समझने में, तुम लोग कमेंट कर सकते हो आराम से, ठीक है, कोई मसला नहीं है, आराम से कमेंट करो, हम लोग बताएंगे अच्छे से उसको, ठीक है, हम लोग फिर से बताएंगे तुमको। हाँ, आ, अगर तुमको कोई भी तकलीफ आ रही है तो तुम लोग कमेंट कर सकते हो। आ, हम बहुत, हाँ, आ, अगर तुम लोग, अगर तुम लोगों को कोई भी तकलीफ आ रही है तुम लोग कमेंट कर लो, तो कोई मसला नहीं, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आखिरी स्टेप के बारे में। हाँ, अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप के बारे में जो है Kreb's Cycle. तो जो Kreb's Cycle है इसको डिस्कवर किया था, इसको खोजा था सर हांस क्रेब ने, और इसके लिए उनको नोबेल प्राइज मिला था। समझो ये कितनी बड़ी चीज़ खोज कर दिया उन्होंने, इसको नोबेल प्राइज मिल गया उसको। तो ये जो Kreb's Cycle होता है ये होता कहाँ पे है? जैसे glycolysis कहाँ होता है? Glycolysis होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। उसी तरीके से ये जो Kreb's Cycle होता है ये सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म के अंदर एक सेल ऑर्गेनल होता है जिसका नाम है माइटोकॉन्ड्रिया। नाम सुना है माइटोकॉन्ड्रिया का? कहते हैं ना इसको energy, energy house of the cell. तो ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है ये Kreb's Cycle का प्रोसेस, ठीक है। एंड एसिटाइल यहाँ पे होता क्या है? हाँ, यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है सिट्रिक एसिड के अंदर। ये कुछ नाम हैं जो आपको याद रखने में थोड़ा तकलीफ देंगे, बट you should, आपको याद करने पड़ेंगे, बट आपको याद करने पड़ेंगे, कोई ऑप्शन नहीं है इसके लिए। एसिटाइल कोएंजाइम कन्वर्ट हो जाएगा सिट्रिक एसिड के अंदर। तो फिर से सवाल आता है कि ठीक है कन्वर्ट हो गया, लेकिन उससे हमको क्या? यहाँ पे देखिए ये जो एसिटाइल कोएंजाइम है अब वो कन्वर्ट हो जाएगा सिट्रिक एसिड में, जैसा इस हाफ में हुआ सेम टू सेम इस हाफ में भी हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, यहाँ पे हमको सब चीज़ें मिल जाने वाली हैं। अभी तक इंटरमीडिएट में हमको मिला था इनडायरेक्ट एनर्जी और बाय प्रोडक्ट, और उसके पहले वाले में मिला था डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मिला था। यहाँ पे देखिए Kreb's Cycle के अंदर, Kreb's Cycle के अंदर हमको इनडायरेक्ट एनर्जी मिलेगी, डायरेक्ट मिलेगी और बाय प्रोडक्ट, यहाँ पे सब कुछ मिलने वाला है। यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए हमेशा, इनडायरेक्ट के अंदर थ्री वन वन यानी कि तीन नाड़ू, एक फाड़ू और एक atp, एक हाफ की बात कर रहा हूँ मैं, तीन नाड़ू, आ, तीन नाड़ू, एक atp और एक फाड़ू, ये नहीं मिलने वाला, थ्री वन वन। तो जैसा तीन थ्री वन वन यहाँ मिलेगा, थ्री वन वन इस हाफ में मिलेगा। तो एक नाड़ू, एक नाड़ू से हमको मिलता है तीन atp, तो तीन नाड़ू से कितना मिलेगा, तीन नाड़ू से हमको मिलने वाला है यहाँ पे नाइन atp. एक नाड़ू से हमको मिलता है तीन atp, तो तीन नाड़ू से मिलेगा हमको नाइन atp, और तीन नाइन इस वाले में और नाइन इस वाले में, है ना, आधे हाफ में नाइन और आधे हाफ में नाइन, नाइन और नाइन कितना हो जाएगा टोटल एटीन atp. तो एटीन atp हमको मिल जाएगा नाड़ू से। उसके बाद यहाँ पे हमको फाड़ू भी मिलने वाला है, तो हमको पता है कि जो फाड़ू होता है, एक फाड़ू से, एक फाड़ू से हमको मिलने वाला है टोटल दो atp. तो दो atp यहाँ से इस हाफ से, दो atp इस हाफ से, टोटल टू और टू यहाँ पे हो जाएगा टोटल फोर atp. तो फाड़ू से हमको मिलने वाला atp कितना हो जाएगा फोर atp. और उसके बाद डायरेक्ट एनर्जी में एक atp यहाँ पे, एक atp यहाँ पे, तो एक और एक हो जाएगा दो। तो अठारह चार और दो, अठारह और चार हो जाएगा बाईस और दो हो जाएगा चौबीस। ठीक है, तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ कि जो Kreb's Cycle है, Kreb's Cycle के अंदर मुझे टोटल चौबीस atp मिलने वाले हैं। टोटल ट्वेंटी फोर ATP जो है वो Kreb's Cycle के अंदर मुझे मिलने वाले हैं। समझ में आ रहा है कुछ? हाँ, यहाँ पे देखिए, हम्म, हम्म, अब यहाँ पे देखिए, the energy from one glucose molecule is thirty eight ATP. Exam में क्वेश्चन, हाँ, तो अब यहाँ पे सवाल आता है, अब यहाँ पे सवाल आता है कि सर इसका क्वेश्चन एग्जाम में कैसा आएगा। एग्जाम में इसका क्वेश्चन ऐसा आएगा कि बताओ या एक्सप्लेन करो या प्रूफ करो कि एक ग्लूकोज से थर्टी एट atp कैसे पैदा होते हैं। तो यही सब चीज़ें तुमको लिखनी है। पहला glycolysis, दूसरा इंटरमीडिएट स्टेप, तीसरा Kreb's Cycle. और तुमको बता देना है कि कौन से वाले से कितना atp मिलने वाला है। Glycolysis से मिलने वाला है एट atp, इंटरमीडिएट से मिलने वाला है छः atp और Kreb's Cycle से मिलने वाला है चौबीस atp, और सबको ऐड कर देंगे तो टोटल हो जाएगा यहाँ पे थर्टी एट atp. ठीक है, तो इस तरीके से तुमको यहाँ पे प्रूफ करना है एग्जाम में और तुम आराम से प्रूफ कर लोगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक glucose molecule से थर्टी एट atp कैसे पैदा करने वाले हैं वो हमने यहाँ पे देख लिया है। एंड अब जो हमारा आखिरी स्टेशन है, एंड अब हाँ, अब यहाँ पे एंड अब जो हमारा आखिरी स्टेशन है जरा उसके ऊपर गौर फरमाते हैं, जो ETC cycle है उसके ऊपर देखते हैं, थोड़ा बात करते हैं उसके ऊपर। तो ETC cycle के अंदर जब मैं बात करता हूँ, ETC cycle, हाँ, ETC जो रिएक्शन है ये स्टैंड करता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन, ये स्टैंड करता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन, इसका फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो हमने अभी तक जो यहाँ पे जो हमने अभी तक इनडायरेक्ट एनर्जी देखा ना, जो अभी तक हमने इनडायरेक्ट एनर्जी देखा है, जो जो चेक वाली एनर्जी है, चेक वाली, तो चेक को हमको कहीं बैंक में डालना पड़ेगा तब जाके हमको उसका कैश मिलेगा, रोकड़ा मिलेगा।
तो उस इनडायरेक्ट वाली एनर्जी को हम जिस बैंक में डालने वाले हैं वो बैंक का नाम है ईटीसी। यानी कि ये जो ETC reaction है ये वही बैंक है जो हमारे नाड़ू और फाड़ू को तोड़ तोड़ के कन्वर्ट करेगा सिंपल फॉर्म में और सिंपल ATPs हमको देने वाला है। ये हमको, ये हमको, ये हमारा चेक लेके, ये हमारा, ये हमारा नाड़ू और फाड़ू वाला चेक लेके हमको रोकड़ा देने वाला है, atp नाम का रोकड़ा हमको ये देने वाला है। तो देखते हैं इस बैंक के अंदर ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है, ये बैंक ऐसा कौन सा चक्कर चला रही है जो ये ऐसा काम कर पा रही है। तो ये बैंक जो होती है, ये जो ईटीसी वाला रिएक्शन है, चेन रिएक्शन है, इसके अंदर बेसिकली ऑक्सीजन इन्वॉल्व होता है और ऑक्सीजन यहाँ पे कन्वर्ट करता है सारे इनडायरेक्ट एनर्जी को डायरेक्ट एनर्जी के अंदर। ये क्या करता है, ऑक्सीजन ब्रेक डाउन करता है फूड को उसके स्मॉल स्मॉल पीसेस में, स्मॉल स्मॉल पोर्शंस में, और उसकी ही मदद से ये जो ETC reaction है ये हो पाता है और ये इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में कन्वर्ट कर पाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए जो हमारा सांड है रेड बुल वाला, यहाँ पे अपने को एनर्जी को रिप्रेजेंट करने के लिए यही एक मिला है तो अपने रिप्रेजेंट कर दिया, बाकी हम लोग को मिल नहीं रहा था कुछ, यहाँ पे एनर्जी को रिप्रेजेंट कैसे करें, तो ये मिला तो हमने रिप्रेजेंट किया यहाँ पे। ठीक है, तो ये कुछ है यहाँ पे ETC reaction के बारे में। तो आई होप तुम लोगों को यहाँ पे चीज़ें जो है समझ में आ चुकी होंगी, हमने यहाँ पे क्या क्या किया, कैसे कैसे किया है यहाँ पे। अगर तुम लोगों को समझने में कोई भी जरा भी तकलीफ हुई हो तो एक बार फिर से वीडियो को देख लीजिए और कोई मसला नहीं है, समझ जाएगा, बहुत ही आसान है ये। बस इसका क्वेश्चन एग्जाम में याद रखना कैसा आएगा, इसका क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि 38 atp एक ग्लूकोज से कैसे बना सकते हो, मतलब एक glucose molecule से कैसे 38 atp पैदा होता है, बस उसी को एक्सप्लेन करो स्टेप बाय स्टेप और कितने प्रोसेसेस में होता है। और रेस्पिरेशन वाला देखा था हमने, तो रेस्पिरेशन वाला भी थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है इसके अंदर। तो बस यही देखा है हमने आज के इस वीडियो में। And if you guys gain some knowledge from our video तो सब्सक्राइब कर दो यार फटाफट से। एंड अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। Don't forget to share with your friends, क्योंकि यार ज्ञान बांटने से बढ़ता है, अकेले ज्ञान ले लोगे तो उसका वैल्यू नहीं है। तो जितना ज्ञान को बांटोगे उतना ज़्यादा तुम्हारे लिए अच्छा होगा, जितना लोगों के साथ शेयर करोगे उतना ज़्यादा तुम्हारा ज्ञान जो नॉलेज है वो बढ़ेगा। आ, इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching, जय हिंद।